Hello guys and welcome back to another video. मैंने एक वीडियो बनाया था अपने चैनल में, अपलोड भी किया था Stockholm accommodation के बारे में, जहाँ पे मैंने अपना accommodation दिखाया भी था और कहा भी था कि यहाँ पे accommodation ढूंढना कितना मुश्किल है और कितना कॉस्टली भी है। मैं अपने वहाँ पे कंपनी accommodation में रहता था तब, लेकिन अभी मैंने एक फ़्लैट यहाँ पे रेंट पे लिया है, तो बहुत सारी प्रोसेस भी अभी पता चला है मुझे, तो वो सब मैं आपके सामने शेयर करना चाहता हूँ। उस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि मैं और एक वीडियो बनाऊंगा, पार्ट टू वीडियो, जिसमें मैं बताऊंगा कि आप Stockholm अगर आ रहे हो इंडिया से तो आप कैसे search कर सकते हो, कौन से वेबसाइट पे search कर सकते हो। ये इन्फॉर्मेशन कहीं पे भी अवेलेबल होती नहीं है। हम लोग फेसबुक ग्रुप में ये सब इन्फॉर्मेशन हम लोग पूछते हैं और कई कबार हमें इन्फॉर्मेशन अच्छी मिल जाती है। indians in sweden group जो है वो काफ़ी अच्छा ग्रुप है, मुझे भी बहुत हेल्प किया है लोगों ने। तो वहीं से ही मैं थोड़ा इन्फॉर्मेशन गैदर किया हूँ और अपने ऑफिस के कलीग से भी कुछ कुछ इन्फॉर्मेशन मैंने गैदर किया हूँ, तो वो इन्फॉर्मेशन मैं आपके सामने शेयर करना चाहता हूँ। अगर आप Stockholm में हो या फिर आप Sweden में कहीं पे भी हो, कैसे आप Stockholm अगर आ रहे हो तो accommodation ढूंढ सकते हो, और अगर आप इंडिया में भी हो तो आप कैसे इन्फॉर्मेशन ढूंढ सकते हो, तो उसके बारे में मैं डिटेल में अभी ये वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो के एंड तक देखिए, आपको बहुत इन्फॉर्मेटिव लगने वाली है, क्योंकि मुझे बहुत स्ट्रगल करना पड़ा accommodation ढूंढने के लिए। तो मैं <laughs> चाहता हूँ कि मेरे वजह से आपको थोड़ा हेल्प हो जाए तो मुझे बहुत खुशी होगी। बहुत लोगों ने मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम भी किया था कि एक वीडियो बनाने के लिए Stockholm में कैसे accommodation हम लोग ढूंढ सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में मैं आपको बताता हूँ कि कौन-कौन से वेबसाइट हैं, कौन से ट्रस्टेड वेबसाइट है। मैं आपको कंप्यूटर में दिखाता हूँ और आपको लेके चलता हूँ, थोड़ा-थोड़ा इन्फॉर्मेशन वहाँ पे भी बताऊँगा। ये ज़रूरी है क्योंकि यहाँ पर अगर आओगे और आपको accommodation नहीं मिला तो टेंशन रहता है। अगर अपने कंट्री में जाते हो, नए शहर में जाते हो और आपको accommodation मिलती नहीं है तो बहुत टेंशन रहता है। तो पहले से अगर आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मिल जाए, कुछ फिक्स हो जाए तो वो अच्छा लगता है। और ये भी है कि आप ऐसे वैसे एरिया पे ना चले जाओ, जैसे मतलब Stockholm यहाँ पे Sweden आ रहे हो और पता चला कि आपको मेक्सिको जैसी फीलिंग लग रही है। आप समझ सकते हो क्या बोलना चाहता हूँ मैं, क्योंकि यहाँ पे कुछ कुछ एरियाज़ हैं जो कि अच्छा नहीं है, वनरेबल एरियाज़ में होता है, तो मतलब वो थोड़ा देख लेना। हर एरिया यहाँ पे सेफ़ कंसिडर नहीं किया जाता। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और होपफुली आपको कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पे अच्छी लगी और आपको हेल्प हो जाए। तो let's start this video.
तो चलिए चलते हैं ऑप्शंस की तरफ। तो पहला ऑप्शंस जो है कासा डॉट एस सी, ये आपने बहुत सारे फेसबुक ग्रुप में भी देखा होगा।
जो कि ट्रस्टवर्दी भी है। ये मेरे ऑफिस वालों ने भी बहुत यूज़ किया है इसे और बहुत सारे accommodation मिले भी हैं। तो ये एक ट्रस्टवर्दी वेबसाइट है। और एक सिमिलरली आपको मिल जाएगा सैमट्रिक डॉट एस ई। सो ये दो कासा और सैमट्रिक दोनों आप यूज़ कर सकते हो और यहाँ पे आप साइन इन कर सकते हो अपने बैंक आईडी से। तो यहाँ पे एक और ट्रिक आप ये कर सकते हो कि यहाँ पे आप अपना डिस्क्रिप्शन जो है आप अपने आप से अच्छे से कुछ लिख सकते हो कि मैं ऐसा हूँ, मैं स्मोकिंग नहीं करता, मैं पेट्स मेरे पास नहीं है, जो भी आपके डिस्क्रिप्शन है आप ये आराम से लिख लो, अच्छे अच्छे लिख देना, तो यहाँ पे आपको मिलने के चांसेस आपके थोड़े बढ़ जाएंगे। तो ये दो आप वेबसाइट चेक कर सकते हो। ये बहुत लोगों ने, मेरे को वर्कर्स, मेरे फ्रेंड्स, बहुत लोगों ने ये इसे यूज़ किया है और उनको accommodation मिला है। मुझे तो नहीं मिला लेकिन बाकियों को मिला है। तो इसका प्रोसेस बहुत ही सिंपल है, आप लॉगिन करो और फिर यहाँ पे अपना लोकेशन डालो। ये सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, ये मैं एक्सप्लेन करना नहीं चाहता यहाँ पे, बट आप जाके लॉगिन करके देख सकते हो और होप आपको ये वाला हेल्प कर जाए। तो आप नेक्स्ट ऑप्शन पे हम देखते हैं। नेक्स्ट है रेंथिया डॉट कॉम। तो ये वाला वेबसाइट भी बहुत लोगों ने यूज़ किया है और उनको accommodation मिला है और इनका प्रोसेस भी काफ़ी सही है। आप आराम से डिजिटली कॉन्ट्रैक्ट साइन कर सकते हो। आप यहाँ पे search कर लो कोई भी एरिया, जैसे कि ये एरिया क्विक अप्लाई आप कर लो और यहाँ पे अपने बैंक आईडी से आपको कॉन्ट्रैक्ट का लेटर भी आ जाएगा और बैंक आईडी के थ्रू आप उसे साइन करके अपना कॉन्ट्रैक्ट भी साइन कर सकते हो। तो ये भी काफ़ी ट्रस्टवर्दी साइट है, आप ये भी ट्राई कर सकते हो। एंड नेक्स्ट ऑप्शन पे चलते हैं ब्लॉकेट। तो ये तो शायद बहुत लोगों ने सुना ही होगा ब्लॉकेट का नाम, क्योंकि मैंने फेसबुक ग्रुप्स पे काफ़ी देखा है कि बहुत लोग डिस्कस भी करते हैं, बट जिसको नहीं पता और ये वीडियो देख रहा है, आप ये साइट भी, भी देख सकते हो। आप अपना भी ऐड डाल सकते हो अगर आप रेंट पे देना चाहते हो, और बट यहाँ पे आप रेंट अप्लाई भी कर सकते हो। तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें आप कर सकते हो, जैसे कि ये मैं भी मैं बता सकता हूँ, ये ओ एल एक्स हमारे जैसे इंडिया में होता है तो वैसा टाइप का ही है ये। तो आप ये भी search कर सकते हो और मे बी यहाँ पे आपको बैंक आईडी की ज़रूरत ना पड़े, क्योंकि मैं अभी ये चेक कर रहा था तो मुझे ईमेल आईडी पूछ रहा था, तो आप ये ऑप्शंस भी चेक कर सकते हो। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की तरफ। नेक्स्ट ऑप्शन है आपका बी रेसिडेंट डॉट एस ई। तो ये भी काफ़ी सही ऑप्शन है आपको, ये रेंथिया की तरह ही है, आपको सब डिजिटली आपका सब कुछ हैंडल हो जाएगा, आपको डिजिटली कॉन्ट्रैक्ट भी आ जाएगा। तो ये ऑप्शंस आप ट्राई कर सकते हो और ये भी सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, तो आप आराम से यहाँ पे पर्सनल नंबर अपना डाल के ये जो write something about yourself, इसकी बात मैं कर रहा था यहाँ पे सैमट्रिक और कासा में। तो यहाँ पे आप अपना अच्छे अच्छे कुछ लिख देना। और एक चीज़ का भी आप ध्यान रख सकते हो कि अगर आपको रेफरेंसेस चाहिए, आपके को वर्कर्स हो या फिर कोई यहाँ पे स्वीडिश का बंदा हो या फिर कोई आपका मैनेजर हो, ऐसे कोई रेफरेंस दे सकते हो जो कि Sweden में या फिर Stockholm में काफ़ी टाइम से हो, एंड उनके नंबर दे देना या फिर ईमेल आईडी दे देना, तो रेफरेंस चेक के थ्रू आपको जल्दी मिल जाता है, क्योंकि उनको ट्रस्ट रहता है कि ओके ये बंदा अच्छा है, कुछ इलीगल काम नहीं करता, तो इससे आपके चांसेस थोड़े ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो ये आप ट्राई कर सकते हो एंड इससे बहुत लोगों को हेल्प हुआ है, तो you can give it a try. Next option पे चलते हैं, home Q dot S C. So ये भी काफ़ी सही ऑप्शन है। यहाँ पे मैप पे आप देख सकते हो कौन से accommodation यहाँ पे अवेलेबल है और यहाँ पे आप डायरेक्ट जाके साइन इन करके आप अपना लोकेशन भी दे सकते हो यहाँ पे and you can search it. तो these are few of the options. अगर आप second hand contract ढूंढ रहे हो यहाँ पे, फर्स्ट हैंड कॉन्ट्रैक्ट के बारे में मैं यहाँ पे डिस्कस कर ही नहीं रहा, तो ये कुछ ऑप्शंस हैं जो कि आपको हेल्प कर सकते हैं। एंड कितने सारे, एक दो तीन चार पाँच छः ऑप्शन है आपको, तो आपको थोड़े से ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे यहाँ से एंड होपफुली आपको हेल्प हो जाए इन सब वेबसाइट से। अगर कुछ और भी मुझे वेबसाइट्स के बारे में पता चलता है तो मैं, मैं वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा।
ये थे कुछ ऑप्शंस जो यहाँ पे अगर आप Sweden में हो या फिर आप Stockholm में हो तो ये सब ऑप्शंस आपको हेल्प कर सकते हैं। लेकिन मेन चैलेंज जो आता है ना वो इंडिया से आता है। इंडिया से अगर आप यहाँ पे आना चाहते हो Stockholm, आपको कुछ भी आइडिया नहीं है क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है इस कंट्री के बारे में। अगर आपके पास पर्सनल नंबर नहीं है, पर्सनल नंबर क्या है आप गूगल में search कर लेना, क्योंकि उसके बारे में एक सेपरेट वीडियो बनेगा। तो तब चैलेंज आता है कि इंडिया से आप accommodation कैसे ढूंढोगे। तो उसके बारे में भी मैंने बहुत डिटेल रिसर्च किया है। मैं भी यहाँ पे इंडिया से ही accommodation ढूंढा था, एक फ्रेंड को भी मैंने हेल्प किया है, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मैंने गैदर किया है जो कि आप डायरेक्टली इंडिया से ही बुकिंग कर सकते हो और डायरेक्टली यहाँ पे आके Stockholm में रह सकते हो। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, बहुत लोगों को ये पता नहीं रहता है। तो ये आप देखिए कि कैसे आपको ये हेल्प हो सकता है और thank you बता देना मुझे कमेंट सेक्शन में।
तो चलिए चलते हैं, पहला ऑप्शन जो है मैं आपको वही बताने वाला हूँ। पहला ऑप्शन ये है कि बिज अपार्टमेंट सोलना। तो यहाँ पे मैं रहा हूँ और एक महीना यहाँ पे रहा था और मुझे एक्सपीरियंस भी काफ़ी अच्छा ही लगा, क्योंकि ये जो है बहुत ही सेंटर पे है ये अपार्टमेंट। और ये रहा उनका वेबसाइट, आप यहाँ पे आ जा सकते हो और यहाँ पे कॉल कर सकते हो। अगर आप इंडिया में हो आप इस पे मेल भी कर सकते हो, ये मेल का रिप्लाई बहुत जल्दी मिल जाता है आपको। इनके प्राइस रीज़नेबल है। मैं यहाँ पे वन मंथ रुका था तो तब फोर्टीन थाउजेंड एस के था। तो फोर्टीन थाउजेंड इज़ ओके, क्योंकि अगर आप इंडिया से आ रहे हो, आप अगर आपको कुछ मिल ही नहीं रहा तो ये आप ऑप्शन चूज़ कर सकते हो। फोर्टीन थाउजेंड एक महीने या फिर दो तीन महीने आप यहाँ पे आराम से रह सकते हो। काफ़ी कन्वीनियंट है। और इसका लोकेशन मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे। ये रहा आपका बिज अपार्टमेंट सोलना, ये रहा लोकेशन। और यहाँ पे आपको ग्रॉसरी स्टोर की ये मिल जाएंगे, यहाँ पे आपको जिम वगैरह भी मिल जाएंगे। और थोड़े ही दूर पे आप जाओगे तो यहाँ पे सोलना सेंट्रम भी मिल जाएगा आपको। तो वॉकेबल डिस्टेंस पे आपको टनल बाना जो है, यहाँ पे जो मेट्रो है, ये भी मिल जाएगा। तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है और ये मैं आपको रिकमेंड कर सकता हूँ। अगर आपको इंडियन ग्रॉसरीज़ भी कहीं पे यहाँ पे लेना है तो वॉकेबल डिस्टेंस पे एक सोलना ग्रॉसन करके एक शॉप है, तो वहाँ पे इंडियन ग्रॉसरीज आइटम्स भी मिल जाते हैं। तो ये आप ऑप्शन देख सकते हो और ये मैं यहाँ पे रहा हूँ तो ये आपको रिकमेंड कर सकता हूँ। प्राइस थोड़े महंगे हैं यहाँ पे, बट आप देख सकते हो कि ये पूरे सेंटर पे है, तो काफ़ी अच्छा रहेगा ये आपको। पहला ऑप्शन मेरा ये रहेगा। तो अब चलते हैं दूसरे ऑप्शन के तरफ। तो काफ़ी लोग जो इंडिया से आते हैं वो सीस्ता के आसपास ही उनको वहाँ पे मिलता है ऑफिस। तो वहाँ पे एक accommodation ये है स्टूडियो होटल, मैं यहाँ पे रह भी चुका हूँ। तो ये जो सारे ऑप्शंस हैं मैं ये बता रहा हूँ, मेरे एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ कि मैं कहाँ कहाँ पे रहा हूँ। बाकी ऑप्शंस भी आपको मिल जाएंगे, लेकिन यहाँ ये वाले सारे ट्रस्टवर्दी ऑप्शंस हैं। तो ये रहा आपका स्टूडियो होटल। ये कम से कम आपको अभी का प्राइस बताऊँ तो पंद्रह हज़ार ऐसी के के लगभग लगता है। इसके प्राइजेस आप यहाँ पे जाके बुक ऑप्शन भी मार के देख सकते हो। यहाँ पे स्टूडियो होटल है, बड़े बड़े रूम्स भी हैं अवेलेबल हैं। तो आ, मैं सजेस्ट करूँगा कि आप जाके यहाँ पे आ, देख सकते हो। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो लॉन्ग स्टे मंथली बेसिस पे, वीकली बेसिस पे, काफ़ी कन्वीनियंट है ये। और मैं ये क्यों रिकमेंड करना चाहता हूँ, क्योंकि जैसे कि आप देख सकते हो इस वीडियो में भी कि ये स्टूडियो होटल है और आसपास आपको हर जगह पे ये सारे ऑफिसेस हैं। आप वॉकेबल डिस्टेंस पे रह सकते हो। आप अपना जो कार्ड है, ट्रांसपोर्ट का कार्ड है, वो भी आपको लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और आसपास आपको हर सब कुछ अवेलेबल है। और द फेमस यहाँ पे जो इंडियन स्टोर है सीस्ता ग्रॉसन, ये भी वॉकेबल डिस्टेंस पे ही है। तो ये आप देख सकते हो, कुछ महीने के लिए आप यहाँ पे रह सकते हो, उसके बाद और कहीं जा सकते हो। तो ये रहा मेरा सेकंड ऑप्शन। और अगर आप सीस्ता में ही आपका ऑफिस है तो ये अगर नहीं मिल रहा तो आपके पास दूसरे ऑप्शंस भी हैं।
जैसे कि ये रहा आपका स्कैंडिक होटल, ये जस्ट मैंने जो अभी दिखाया स्टूडियो होटल इसके जस्ट बगल में ही है और उसके पास है कंफर्ट होटल। तो ये तीन ऑप्शंस मैं आपको रिकमेंड कर सकता हूँ अगर आप सीस्ता में आपके ऑफिसेस हैं या फिर सीस्ता में ना भी हो, वहाँ पे टनल बना है, मेट्रो है, तो कन्वीन काफ़ी कन्वीनियंट है, तो आप आराम से वहाँ पे भी जा सकते हो और ये वाले ऑप्शंस चूज़ कर सकते हो। तो चलिए चलते हैं अभी थर्ड ऑप्शन की तरफ। थर्ड ऑप्शन आपको ये रहेगा कि part time home dot U करके एक वेबसाइट है, यहाँ पे आप आराम से accommodation ये सब देख सकते हो। ये भी ट्रस्टवर्दी एक वेबसाइट है। तो यहाँ पे आप रोड, लेकिन ये लोकेशन इसके थोड़े दूर रहेंगे अगर आपके ऑफिस सीस्ता में है तो, लेकिन अगर कोई ऑप्शन नहीं मिल रहा तो आप ये ऑप्शन ज़रूर दे सकते हो। टैबी जो कि है बहुत ही अच्छा इलाका है, वहाँ से थोड़ा टाइम लगता है आपको सीस्ता आने में, लेकिन दैट इज़ ओके, बहुत ही अच्छा इलाका है और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स भी रहते हैं वहाँ पे। एंड रोटेब्रो एंड स्लाक्स्ता, ये सब ऑप्शंस भी आप देख सकते हो एंड डिसाइड कर सकते हो। एंड अगर आपको डायरेक्ट इनका कॉन्टैक्ट ऑप्शंस चाहिए तो आप यहाँ से ये वाला जो ईमेल एड्रेस है reservation at the rate part time home dot S C, ये मैं आपको लिंक के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा। आप डायरेक्ट इन्हें मेल करके भी आप पूछ सकते हो क्या प्राइजेस हैं, क्या accommodation कितने टाइम पे आपको चाहिए, तो ये सब आप देख सकते हो। अब चलते हैं मेरे लास्ट ऑप्शन पे। तो लास्ट ऑप्शन ये रहेगा Stockholm होटल अपार्टमेंट सोलेंटोना। तो ये आपको सोलेंटोना एरिया में मिल जाएगा। तो ये भी काफ़ी अच्छा ही होटल है, लेकिन इस होटल एरिया के बारे में बता दूं तो यहाँ पे टनल बना जो मेट्रो है, ब्लू लाइन या फिर कोई भी लाइन, ये वाला यहाँ पे मेट्रो नहीं है। बस यहाँ पे आपको बसेस मिल जाएंगे अगर आपका ऑफिस सीस्ता में हो और या फिर आपको नियरेस्ट टनल बना अगर आपको चाहिए तो आपको सीस्ता ही आना पड़ेगा और वहाँ से लेना पड़ेगा। बट बसेस काफ़ी कन्वीनियंट टाइम पे मिल जाएंगे आपको। आपको शायद पंद्रह मिनट या फिर बीस मिनट वेट करना पड़ेगा। पंद्रह मिनट बीस मिनट के ड्यूरेशन पे आपको बसेस मिल जाएंगे। तो ये भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन है और यहाँ पे बहुत सारे लोग भी रहते हैं, मेरे ऑफिस के भी बहुत सारे लोग रहते हैं, तो आप ये ऑप्शन आप ज़रूर देख सकते हो। तो ये रहा कुछ ऑप्शंस मैंने जो आप बताया। तो जितने भी सारे ऑप्शंस मैंने यहाँ पे बताए हैं, यहाँ पे मैं रहा रह चुका हूँ या फिर मेरे कोई दोस्त यहाँ पे रह चुके हैं, मैं ऐसे ही नहीं बता रहा। तो ये सारे ट्रस्टवर्दी ऑप्शन है, आप इंडिया से ये आराम से बुक कर सकते हो। अगर आपको accommodation का कोई दिक्कत हो, अगर आपको कुछ मिल ही नहीं रहा हो, तो ये सारे ऑप्शंस आप ज़रूर ट्राई कीजिए, ये आपको आराम से हेल्प करेंगे।
So guys that's it for this video. Hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर किसी को इन्फॉर्मेशन चाहिए होगा तो आप इन्फॉर्मेशन ये शेयर कर सकते हो। अगर आपको कुछ नया इन्फॉर्मेशन पता चले किसी भी वेबसाइट या फिर किसी भी प्रोसेस के बारे में, वो कमेंट सेक्शन पे आप बता सकते हो, लोगों को हेल्प हो जाएगी। सो दैट्स इट, वीडियो को यहीं पे अभी एंड करते हैं। So this is Vicky Patnaik signing off. Channel को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और लाइक और शेयर भी कीजिए। Thank you very much.